हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे moxifloxacin and dexamethasone eye drop के बारे में। इसको यूज किया जाता है आंखों से जुड़ी हुई समस्या को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। जानेंगे डिटेल से इसका यूज क्या होता है, डोज क्या होता है, साइड इफेक्ट क्या होता है। अगर आप चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें इसी तरह के मेडिकल रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। गाइस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस ड्रॉप के ब्रांड नेम के बारे में, किस नाम से आप इसको खरीद सकते हैं मेडिसिन स्टोर पे। तो इसको आप खरीद सकते हैं मॉक्सीसिप डी के नाम से, मोसी डी नाम से, मॉक्सीग्राम डी के नाम से खरीद सकते हैं। तो यह इसका ब्रांड नेम होता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसका जो कंपोजिशन होता है, इसमें जो moxifloxacin होता है यह एक एंटीबायोटिक मेडिसिन होता है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करता है। यह ग्राम पॉजिटिव तथा ग्राम नेगेटिव दोनों ही बैक्टीरिया को मारता है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करता है। गाइस, इसमें जो डेक्सोमेथासोन होता है यह एक स्टेरॉयड होता है। यह क्या करता है कि हमारा जो स्वेलिंग हो गया है वो उसको ठीक करता है, दर्द को भी थोड़ा बहुत ठीक करता है। और यह डेक्सोमेथासोन जो हमारा प्रोस्टाग्लैंडिन होता है उसको इनहिबिटेड करता है। तो इस तरह से दोनों मेडिसिन हमारा जो आंखों का bacterial इन्फेक्शन होता है उसको ठीक करता है। तो गाइस, नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इस ड्रॉप के यूज के बारे में। जैसे कि हमने जाना था इसको आंखों को इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए यूज किया जाता है। तो जैसे कि किसी व्यक्ति को अगर conjunctivitis हो गया, इसमें क्या होता है कि व्यक्ति में व्यक्ति का जो आँख होता है वो रेड कलर का हो जाता है, आंखों में स्वेलिंग आ जाता है, आंखों में जलन होता है, आंखों में दर्द होता है, आंखों से पानी निकलता है। तो इसको ठीक करने के लिए यह ड्रॉप दिया जाता है। तो गाइस, अभी जो आंखों का जो इन्फेक्शन है, conjunctivitis बहुत ज़्यादा हमारे इंडिया में फैल रहा है, हर कंट्री में यह इन्फेक्शन फैल रहा है, जिसे कि आप जानते हैं pink eye के नाम से भी। तो गाइस, इसको ठीक करने के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है यह ड्रॉप, आप सोच भी नहीं सकते। इसको आप एक दिन यूज करने से आपको रिजल्ट मिल जाएगा। conjunctivitis को तो बहुत जल्दी ठीक करता है। और गाइस, इसको यूज किया जाता है किसी भी तरह का आंखों में इन्फेक्शन होने से आप इस ड्रॉप को यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपको वायरल इन्फेक्शन हो गया है, bacterial इन्फेक्शन हो गया, किसी भी तरह का आपको आंखों में इन्फेक्शन हो गया है, जैसे कि फ्लू हो गया, किसी भी तरह का eye infection होने से आप इस ड्रॉप को यूज कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इस ड्रॉप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। अगर किसी व्यक्ति में साइड इफ़ेक्ट होने से आंख में जलन होगा, ठीक से उसको दिखाई नहीं देगा, आंख में बहुत ज़्यादा पेन होगा, ठीक है, यह इसका कॉमन साइड इफ़ेक्ट होता है। कोई प्रॉब्लम होने से अपने डॉक्टर को ज़रूर से जाके दिखाएं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसका डोज के बारे में बात करेंगे और कैसे इसको अप्लाई किया जाता है जानेंगे। तो हम एडल्ट डोज के बारे में बात करेंगे।
तो इसको आप दिन में तीन बार यूज कर सकते हैं। एक एक बूंद दिन में तीन बार आप आँख में डाल सकते हैं। और एक चीज़ दोस्तों, यह बच्चों में भी यूज किया जाता है, लेकिन बिना डॉक्टर के सलाह बच्चों में या बड़े में भी कभी भी यूज ना करें, क्योंकि हमारा आँख बहुत ज़्यादा सेंसिटिव पार्ट होता है। उसके लिए बिना डॉक्टर के सलाह कभी भी यूज ना करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.